हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम अष्टमी के लिए बनाएंगे प्रसाद। तो पंचामृत और पंजरी का प्रसाद खास रहता है और ये बहुत ही आसान है बनाने के लिए। तो पहले हम एक पैन में दो टीस्पून घी ले लेंगे। घी को हम हल्का गर्म करेंगे और स्लो आंच पे ही हम उसमें एक कप मखाने, फुल मखाने डाल देंगे और हम इसे स्लो आंच पे पाँच से छः मिनट के लिए सेक लेंगे। तो आपको एक मखाना लेके उसको दबा के चेक करना है, अगर अच्छे से सिक गया है, क्रिस्पी हो गया है, तब तक हमें इसे सेकना है। तो इसे तकरीबन आठ से दस मिनट भी टाइम लग सकता है अगर फुल मखाने बड़े हैं। और गैस की आंच स्लो ही रखें और ऐसे चलाते हुए सेक लीजिए। सिक जाए फिर हम गैस की आंच बंद कर देंगे और ठंडे हो जाए तभी हम इसके टुकड़े कर लेंगे। तो पहले हम बनाएंगे पंचामृत। तो उसके लिए एक बाउल में हम सौ मिल दूध, आधा कप कच्चा दूध ले लेंगे और उसमें हम थ्री फोर्थ कप, पौना कप दही, तो ताज़ा दही बिल्कुल खट्टा ना हो ऐसा, आप चाहे तो मार्केट वाला भी ले सकते हो। उसमें हम दो बड़े चम्मच हनी शहद डाल देंगे। तो शक्कर के साथ हनी का टेस्ट बैलेंस करना है। एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे और तीन से चार चम्मच शक्कर डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा सादा पंचामृत तैयार है। अगर आप जन्माष्टमी में प्रसाद के लिए बना रहे हो तो थोड़े से उसमें हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे ताकि उसका टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आए। तो हम दो बड़े चम्मच काजू और बादाम के टुकड़े डाल देंगे और हमारे मखाने अच्छे से सेक गए हैं और इसे दबाएंगे, एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। इसके मैं टुकड़े कर लूँगी। तो आधा कप टुकड़े हम मखाने के पंचामृत में डालेंगे और आधा मैं पंजरी में ले लूँगी। मिक्स कर देंगे और लास्ट में हम उसमें तुलसी के पत्ते, तो इसके बिना पंचामृत अधूरा है। तो ये हमारा पंचामृत प्रसाद के लिए तैयार है और ये एकदम स्वादिष्ट बना है और एकदम सरल है ये बनाने में। तो ये हमारा पंचामृत। और अभी हम बनाएंगे पंजरी। तो पंजरी के लिए हम एक बाउल में आधा कप धनिया का पाउडर, तो थोड़ा दरदरा पीसा हुआ धनिया का पाउडर मैंने लिया है, उसमें हम वन फोर्थ कप पीसी हुई चीनी, डाल देंगे शक्कर, शुगर। आधा कप हम मखाने के टुकड़े, तो सेके हुए मखाने के टुकड़े मैंने डाल दिए जो बचे हुए पंचामृत में से थे वो, और पांच बादाम के टुकड़े और पांच काजू के टुकड़े, तो वो मैंने ऐसे मीडियम टुकड़े किए हैं। और हम वन फोर्थ कप नारियल का बुरादा, आप चाहे तो छिलके वाला जो बुरादा आता है वो घर पे ही सूखे नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। मिक्स कर देंगे, अच्छे से मिक्स हो जाए बाद में हम उसमें डेढ़ टेबल स्पून घी डाल देंगे। आप चाहे तो ज़्यादा और अच्छे टेस्ट के लिए आप इसमें इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो और चाहे तो चिरौंजी भी डाल सकते हो। तो ये हमारा पंजरी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारा पंजरी का प्रसाद तैयार है। तो एकदम बढ़िया बना है। इसे ही आप प्रसाद के लिए सर्विंग प्लेट में निकालें और ऊपर तुलसी के पत्ते से गार्निश करें और हमारा पंजरी और पंचामृत तैयार है। तो आप ये जन्माष्टमी पर एकदम टेस्टी पंचामृत और एकदम परफेक्ट तरीके के से पंजरी, ड्राई फ्रूट पंजरी घर पे ज़रूर बनाएं। अगर आपको ये Recipe पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसे ही नई Recipe के लिए प्लीज़ आप बेल आइकन बटन को प्रेस करें। तो आप पंजरी और पंचामृत और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरी Recipe कैसी लगी। Thank you for watching.